नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, लेखपाल भर्ती परीक्षा के लिए मैंने सामान्यहिंदी की जो सीरीज शुरू की है टॉपिक वाइज, उसमें हमने अभी तक क्या पढ़ा है? अभी तक हमने पढ़ा है विलोम शब्दों को, और अभी हमने एक टॉपिक और कवर किया था सामान्यहिंदी का, जिसका नाम था वाक्यांशों के लिए एक शब्द। तो ये दो टॉपिक मैंने कवर करवा दिए हैं तथा आज हम तीसरा टॉपिक यहाँ पे कवर करने जा रहे हैं सामान्यहिंदी का, <coughs> पर्यायवाची शब्द। इसमें हम बहुत सारे इंपॉर्टेंट पर्यायवाची शब्दों को कवर करेंगे जो आपकी लेखपाल की परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक सूचना दे दूं, अगर आपको अभी तक मैंने जितनी भी क्लासेस ली हैं आपकी, जैसे GK/GS और current Affairs के प्रैक्टिस सेट की मैंने जितनी भी अभी तक 30 क्लासेस ली हैं, ये 30 प्रैक्टिस सेट, इसके अलावा सामान्यहिंदी की मैंने जितनी भी प्रैक्टिस सेट की क्लासेस ली, लगभग 17 प्रैक्टिस सेट, इसके अलावा अन्य जितने भी मैंने क्लासेस अटेंड किए हैं graminpariveshclass की, इसके अलावा योजनाओं की, इसके अलावा और भी जितनी क्लासेस मैंने अटेंड की हैं, उन सब की अगर आपको pdf चाहिए, Paid Pdf, तो मामूली मूल्य पे मैं आपको ये pdf अवेलेबल करा दूंगा। तो अगर आपको pdf चाहिए, चाहिए होगी तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर लीजिएगा, 6386271408। इस पे आप मैसेज कर दीजिएगा, कर दीजिएगा whatsapp पे अगर आप इंटरेस्टेड होंगे pdf के लिए। सभी pdf आपकी पेड होंगी, बहुत ही कम दाम पे जो है मैं आपको अभी तक की जितनी भी क्लासेस हुई हैं सबकी pdf विद आंसर उपलब्ध करवा दूंगा। तो <coughs> अगर आपको pdf चाहिए होगी तो इस पर आप whatsapp कर दीजिएगा, 6386271408। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला पर्यायवाची आपके सामने है अग्नि। अग्नि, अग्नि का क्या होता है? अग्नि का पर्यायवाची होता है आपका आग होता है, वही होता है, पावक होता है, अनल होता है, इसके बाद वायु सखा होता है, दहन होता है, धूमकेतु होता है और कृषाणु होता है। तो ये सभी आपके इंपॉर्टेंट क्रिस और सानु इस प्रकार से लिखा गया आपका यहाँ पे क्रिसानु, तो इस प्रकार से आपका कृषाणु लिखाता है तथा यह आपका पर्यायवाची होता है अग्नि का। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, अग्नि का पर्यायवाची इंपॉर्टेंट है। इसके बाद असुर की अगर हम बात करें, यहाँ पे वही आपका थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक यहाँ पे है, वही आपका इस प्रकार से होता है वही, तो ये वाला जो वही आपका है यह आपका पर्यायवाची है अग्नि का। असुर का पर्यायवाची क्या होता है? तो दनुज हो जाएगा, दानव हो जाएगा, इसके बाद दैत्य हो जाएगा, राक्षस हो हो जाएगा, यातुधान हो जाएगा, निशिचर हो जाएगा और निशाचर हो जाएगा, रजनीचर हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके असुर के पर्यायवाची हैं, तो इनको आप देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। अनुपम का क्या होता है पर्यायवाची?
तो अनुपम का आपका हो जाएगा अपूर्व हो जाएगा, अनोखा हो जाएगा, अद्भुत हो जाएगा, अनूठा हो जाएगा, अद्वितीय हो जाएगा और अतुल हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके पर्यायवाची हैं अनुपम के। एक बार रिपीट मैं करता रहा हूँ, अपूर्व, अनोखा, अद्भुत, अनूठा, अद्वितीय, अतुल। इसके बाद अमृत का पर्यायवाची क्या होगा? पीयूष हो जाएगा, सुधा हो जाएगा, अमीय हो जाएगा, जीवनोदक हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके और किसके पर्यायवाची हैं? तो अमृत के पर्यायवाची हैं पीयूष, सुधा, अमीय, जीवनोदक। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अश्व का पर्यायवाची क्या होता है? तो अश्व का आपका हो जाएगा वाजी हो जाएगा, अश्व का वाजी हो जाएगा, हय हो जाएगा, घोटक हो जाएगा, इसके बाद घोड़ा हो जाएगा, सैंधव हो जाएगा, तुरंग हो जाएगा और आपका तुरग हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके किसके पर्यायवाची हैं? तो आपके अश्व के पर्यायवाची हैं। यहाँ पे वाजी में छोटी ई रहेगा, इस प्रकार से रहेगा। वाजी जो है ना, तो इस प्रकार से लिखा आएगा। यह जो आपका पर्यायवाची है वाजी किसका है? तो यह आपका है अश्व का। तो इसको आप याद कर लीजिएगा। वहीं जो आपका पीयूष है, पीयूष में भी बड़ी रहेगी पीयूष। तो इस प्रकार से जो पीयूष होता है यह आपका लिखा हुआ, यह आपका पर्यायवाची होता है अमृत का। तो इन दोनों को आप करेक्ट कर लीजिएगा। अगला इंपॉर्टेंट है अग्नि का यहाँ पे हमने बता दिया। अब यहाँ पे देखेंगे हम आँख का पर्यायवाची, इंपॉर्टेंट है। आँख का पर्यायवाची क्या होता है? तो आपका नेत्र हो जाएगा, लोचन हो जाएगा, नयन हो जाएगा, इसके बाद चक्षु हो जाएगा, दृग हो जाएगा, यहाँ पे दृग है, दृग अक्षी हो जाएगा, अम्बक हो जाएगा, दृष्टि हो जाएगा, विलोचक हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके यहाँ पे विलोचन है, विलोचक नहीं विलोचन। तो यहाँ पे आपका आँख का यह पर्यायवाची है, नेत्र हो जाएगा, लोचन हो जाएगा, नयन हो जाएगा, चक्षु हो जाएगा, दृग हो जाएगा, अक्षी हो जाएगा, अक्षी के बाद आपका अम्बक हो जाएगा, दृष्टि हो जाएगा और विलोचन हो जाएगा, विलोचन। तो ये आपका पर्यायवाची है आँख का। तो इसको आप एक बार याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। वीडियो को अगर आप बार बार देखेंगे तो पर्यायवाची शब्द आपको याद हो जाएंगे, एक बार देखने से आपका काम नहीं चलेगा, आपको इसको रिवाइज करना पड़ेगा। अगर आप, आपको पर्यायवाची शब्द को याद रखना है तो इसको बार बार आपको रिवाइज करना पड़ेगा। अगला है आकाश। आकाश का पर्यायवाची क्या होगा? तो आपका व्योम होता है आकाश का पर्यायवाची, गगन होता है, अभ्र होता है, इसके बाद अंबर होता है, इसके बाद आपका नभ होता है, इसके बाद अंतरिक्ष होता है, आसमान होता है, अनंत होता है। ये सभी आपके आकाश के पर्यायवाची हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं आँख का पर्यायवाची अंबक है और आकाश का अंबर है, तो दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। आँख का आपका अंबक है, अम्बक और आकाश का आपका अंबर है। तो इन दोनों को आप याद रखिएगा, थोड़ा सा बस थोड़ा सा डिफरेंस इन दोनों में है, आप कंफ्यूज हो सकते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होने का। अम्बक है आँख का और आकाश का अंबर है। आम का क्या हो जाएगा? तो आम का पर्यायवाची होता है आम्र हो जाएगा, चूत हो जाएगा, रसाल हो जाएगा, अमृत फल हो जाएगा, सहकार हो, हो जाएगा और अति सौरभ हो जाएगा। ये सभी आपके क्या हैं? तो ये सभी आम के पर्यायवाची हैं, तो इनको आप याद रखिएगा। आम्र, चूत, रसाल, अमृत फल, सहकार, अति सौरभ। आनंद का क्या हो जाएगा? मोद हो जाएगा, प्रमोद हो जाएगा, हर्ष हो जाएगा, आमोद हो जाएगा, सुख हो जाएगा, प्रसन्नता हो जाएगा और उल्लास हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके आनंद के पर्यायवाची हैं। मोद, प्रमोद, हर्ष, आमोद, सुख, प्रसन्नता, उल्लास इंपॉर्टेंट है, इनको आप <coughs> याद कर लीजिएगा। इसके बाद आश्रम का पर्यायवाची क्या है? आश्रम का हो जाएगा मठ हो जाएगा, विहार हो जाएगा, कुटी हो जाएगा। क्या हो गया? तो आश्रम का हो जाएगा आपका मठ हो गया, विहार हो गया, कुटी हो गया। इसके बाद अस्तर हो गया, अस्तर के बाद आपका अखाड़ा हो गया, अखाड़ा के बाद आपका संघ हो गया। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके पर्यायवाची हैं। एक बार फिर मैं आपको रिपीट कर दे रहा हूँ। मठ हो गया, विहार हो गया, कुटी हो गया, कुटी के बाद अस्तर हो गया, अखाड़ा हो गया और संघ हो गया। ये सभी आपके आश्रम के पर्यायवाची हैं। इच्छा का क्या हो जाएगा? इच्छा का आपका पर्यायवाची होता है आकांक्षा हो जाएगा, फिर इप्सा हो जाएगा, अभिलाषा हो जाएगा और चाह, कामना, मनोरथ, स्पीहा, ईहा और वांछा, ये सभी इंपॉर्टेंट आपके हैं पर्यायवाची, इनको आप याद कर लीजिएगा। आकांक्षा, इप्सा, अभिलाषा, चाह, कामना, मनोरथ, स्पृहा, ईहा और वांछा, ये सभी इंपॉर्टेंट आपके इच्छा के पर्यायवाची हैं। इसके बाद गधा का पर्यायवाची अगर हम जानना चाहें तो गधा का पर्यायवाची क्या होता है? और खर हो जाएगा, गर्दभ हो जाएगा, गर्दभ, धूसर हो जाएगा, रासब हो जाएगा और बेसर हो जाएगा, चक्रीवान हो जाएगा और आपका वैशाख नंदन हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके <coughs> गधा के पर्यायवाची हैं। खर, गर्दभ, धूसर, रासब, बेसर, चक्रीवान, वैशाख नंदन इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। गेह का क्या हो जाएगा? तो गेह का पर्यायवाची आपका होता है घर हो जाएगा, निकेतन हो जाएगा, भवन हो जाएगा, सदन, आगार और आयतन, आवास, निलय हो जाएगा। इसके बाद धाम हो जाएगा, गृह हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके गेह के पर्यायवाची हैं, तो इनको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। घर, निकेतन, भवन, सदन, आगार, आयतन, निलय, आवास, धाम, गृह। गंगा के क्या हो जाएगा? तो गंगा का पर्यायवाची होता है जाह्नवी हो जाएगा, देव नदी हो जाएगा, सूर सरित हो जाएगा, भागीरथी हो जाएगा, मंदाकिनी हो जाएगा, देवपागा हो जाएगा और ध्रुव नंदा हो जाएगा। एक बार फिर आपको रिपीट कर दे रहा हूँ मैं, जाह्नवी, देव नदी, सुरसरित, भागीरथी, मंदाकिनी, देवपागा, ध्रुव नंदा, ये सभी इंपॉर्टेंट आपके गंगा के पर्यायवाची हैं।
इसके बाद गणेश का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? तो गणेश का आपका पर्यायवाची होता है लंबोदर हो जाएगा, एक दंत, मूसक वाहन, मूसक वाहन हो जाएगा, गजवदन हो जाएगा, इसके बाद गजानन हो जाएगा, गजानन के बाद विनायक हो जाएगा, विनायक के बाद गणपति हो जाएगा, इसके बाद विघ्ननाशक हो जाएगा, भवानी नंदन हो जाएगा, इसके बाद महाकाय हो जाएगा, महाकाय के बाद विघ्न राज हो जाएगा, उसके बाद मोदक प्रिय हो जाएगा और उसके बाद आपका मोद दाता हो जाएगा। पर्यायवाची किसका? तो गणेश का। इंपॉर्टेंट पर्यायवाची है, आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। कुबेर की अगर हम बात करें तो कुबेर का पर्यायवाची क्या होता है? और कुबेर का होता है यक्षराज हो जाएगा, धनद हो जाएगा, यक्षराज, धनद, धनाधिप हो जाएगा, राजराज हो जाएगा, इसके बाद किन्नरेश हो जाएगा, किन्नरेश हो जाएगा आपका कुबेर का पर्यायवाची। इंपॉर्टेंट है, इनको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। मैं आपको बार बार रिपीट कर रहा हूँ, एक बार वीडियो को देखने से आपको यह पर्यायवाची शब्द याद नहीं होंगे, इसको आपको रिवाइज करना पड़ेगा। बार बार रिवाइज करने से ही यह जो पर्यायवाची शब्द है आपके दिमाग में बैठेंगे। तो बार बार इसको देखिएगा, कम से कम इसको तो रिवाइज करते ही रहेगा अगर आपको पर्यायवाची शब्द पे कमांड अपनी बनानी है तो। इसके बाद अगला क्या है आपके सामने, इंद्र का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? तो इंद्र का पर्यायवाची आपका होता है सुरपति, सुरपति हो जाएगा इंद्र का पर्यायवाची। इसके बाद आपका हो जाएगा मघवा हो जाएगा, पुरंदर हो जाएगा, पुरंदर के बाद वासव हो जाएगा, महेंद्र हो जाएगा और देवराज हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके किसके पर्यायवाची हैं? तो इंद्र के हैं। सुरपति हो जाएगा, मघवा हो जाएगा, पुरंदर हो जाएगा, वासव हो जाएगा, महेंद्र हो जाएगा और देवराज हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके इंद्र के पर्यायवाची हैं। कपड़ा का क्या हो जाएगा? तो कपड़ा का पर्यायवाची आपका होता है वस्त्र हो जाएगा, पट हो जाएगा, वसन हो जाएगा, अंबर हो जाएगा और चीर हो जाएगा। तो आप याद कर लीजिएगा, कपड़ा का पर्यायवाची आपका अंबर होता है। अंबर आपका मैंने आकाश का भी बताया था ना, तो आकाश का भी पर्यायवाची अंबर होता है और इसमें देख रहे हैं आप कपड़ा का भी पर्यायवाची अंबर है, तो इसको आप ध्यान दे दीजिएगा एक बार। और इसके बाद चीर, चीर पर्यायवाची होता है कपड़ा का, तो इंपॉर्टेंट आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। इसके बाद अगला क्या है, कमल। कमल का पर्यायवाची क्या होता है? तो कमल का आपका हो जाएगा सरोज हो जाएगा, जलज हो जाएगा, अब्ज हो जाएगा। अब्ज के बाद क्या हो जाएगा आपका, पंकज हो जाएगा, अरविंद हो जाएगा, पदम हो जाएगा, कंज हो जाएगा और सतदल हो जाएगा, सतदल। इसके बाद अंबुज हो जाएगा, सरसिज हो जाएगा, सरसिज आपका पर्यायवाची कमल का, याद कर, कर लीजिएगा। नलिन हो जाएगा और ताम रस हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके कमल के पर्यायवाची हैं, तो इनको आप नोट डाउन कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट यह है। और किरण का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? तो किरण का हो जाएगा मरीचि हो जाएगा, मयूख हो जाएगा, मरीचि, मयूख, अंशु हो जाएगा, कर हो जाएगा, रश्मि हो जाएगा, प्रभा हो जाएगा, अर्ची हो जाएगा और गो हो जाएगा। अर्ची पे छोटी ई आपकी रहेगी यहाँ पे, अर्ची, अर्ची पे यहाँ पे आपकी छोटी ई रहेगी। इस प्रकार से यह अर्ची जो है आपका किरण का पर्यायवाची है। इसके बाद स्त्री की अगर हम बात करें तो स्त्री का पर्यायवाची क्या हो जाएगा?
<coughs> तो स्त्री का आपका पर्यायवाची होता है नारी हो जाएगा, याद कर लीजिएगा आप, स्त्री का पर्यायवाची आपका नारी हो जाएगा, वनिता हो जाएगा, महिला हो जाएगा, कांता हो जाएगा और रमणी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? नारी, वनिता, महिला, कांता, रमणी, ये सभी इंपॉर्टेंट स्त्री के पर्यायवाची हैं। सुंदर का पर्यायवाची क्या होता है? तो सुंदर का आपका पर्यायवाची हो जाएगा रुचिर हो जाएगा, रुचिर, रुचिर आप हो जाएगा। इसके बाद आपका चारु हो जाएगा, रम्य हो जाएगा, रम्य। इसके बाद आपका हो जाएगा सुहावना हो जाएगा, मनोहर हो जाएगा, रमणीक हो जाएगा और ललित हो जाएगा। ये सभी आपके इंपॉर्टेंट पर्यायवाची हैं सुंदर के, तो इसको आप याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। तथा सुंदर का एक और पर्यायवाची होता है चित्ताकर्षक। किस प्रकार से लिखा गया चित्ताकर्षक? तो इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा, चित्ताकर्षक, यह भी आपका पर्यायवाची है किसका? तो सुंदर का, तो इसको भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। इसके बाद अगला क्या है आपके सामने पर्यायवाची देख लेते हैं। यहाँ पे मेघ का पर्यायवाची यहाँ पे आपसे आपको बताना है। तो मेघ का क्या क्या होता है पर्यायवाची? तो घन हो जाएगा, जलघर हो जाएगा, घन हो गया, जलघर हो गया, वारिद हो गया, और बादल हो गया, नीरद हो गया, नीरद के बाद आपका वारिधर हो गया, पयोद हो गया, पयोद के बाद अम्बुद हो गया और पयोधर हो गया। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके मेघ के पर्यायवाची हैं। इसके बाद मुनि का पर्यायवाची क्या होता है? तो मुनि का आपका होता है यति हो जाएगा, अवधूत हो जाएगा। इसके बाद सन्यासी, वैरागी, तापस हो जाएगा, तापस के बाद संत हो जाएगा, भिक्षु हो जाएगा। इसके बाद आपका महात्मा, साधु, मुक्त पुरुष, ये सभी इंपॉर्टेंट आपके मुनि के पर्यायवाची हैं। रात्रि का क्या हो जाएगा? तो रात्रि का पर्यायवाची आपका होता है सरवरी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सरवरी हो जाएगा, निशा हो जाएगा, रात हो जाएगा, रैन हो जाएगा, रजनी हो जाएगा, यामिनी हो जाएगा, त्रियामा हो जाएगा, विभावरी हो जाएगा और छड़दा हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके रात्रि के पर्यायवाची हैं, तो इनको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। राजा का क्या होता है? तो राजा का पर्यायवाची होता है नृप हो जाएगा, भूप हो जाएगा, महीप हो जाएगा। इसके बाद महीपति हो जाएगा और नरपति हो जाएगा, नरेश हो जाएगा, भूपति हो जाएगा, राव हो जाएगा और सम्राट हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके राजा के पर्यायवाची हैं। नृप, भूप, महीप, महीपति, नरपति। इसके बाद आपका नरेश हो गया, भूपति हो गया, राव हो गया, सम्राट हो गया, ये सभी आपके राजा के पर्यायवाची हैं। सिंह का पर्यायवाची क्या होता है? तो सिंह का पर्यायवाची आपका हो जाएगा शार्दुल हो जाएगा, व्याघ्र हो जाएगा। सिंह का यहाँ पे हम बात कर रहे हैं तो सिंह का क्या होता है? सिंह का आपका हो जाएगा शार्दुल हो जाएगा, व्याघ्र हो जाएगा, पंचमुख हो जाएगा, मृगराज हो जाएगा। इसके बाद मृगेंद्र हो जाएगा, केसरी हो जाएगा और केसरी के बाद केहरी होता है, केसी होता है, यह भी पर्यायवाची होता है आपका सिंह का। इसके बाद महावीर हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके सिंह के पर्यायवाची हैं। सोना का क्या हो जाएगा? सॉरी, यहाँ पे सूर्य का क्या हो जाएगा? तो सूर्य का आपका होता है मार्तंड हो जाएगा, दिनकर हो जाएगा, रवि हो जाएगा, भास्कर, मरीचि, प्रभाकर, मरीचि प्रभाकर के अलावा सविता, पतंग, दिवाकर, हंस, आदित्य, भानु, अंशुमाली, ये सभी इंपॉर्टेंट आपके पर्यायवाची हैं किसके? तो सूर्य के। तो इनको आप याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद सूर्य का पर्यायवाची और क्या क्या है?
महादेव, महा सॉरी यहाँ पे अगला क्या है आपके सामने, हाँ महादेव का पर्यायवाची क्या हो जाएगा यहाँ पे? <coughs> तो महादेव का पर्यायवाची आपका हो जाएगा शंभु हो जाएगा, ईश हो जाएगा, पशुपति हो जाएगा, शिव हो जाएगा, महेश्वर हो जाएगा, शंकर हो जाएगा, चंद्रशेखर हो गया यहाँ पे। इसके बाद भव हो जाएगा, भूतेश हो जाएगा, भूतेश। इसके बाद गिरीश हो जाएगा, गिरीश के बाद आपका हो जाएगा गिरीश हो गया ना आपका, गिरीश के बाद हर हो जाएगा और त्रिलोचन हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके महादेव के पर्यायवाची हैं। मछली का पर्यायवाची क्या होता है? तो मछली का हो जाएगा मत्स्य हो जाएगा, सफरी हो जाएगा, याद कर लीजिएगा मत्स्य, सफरी, मीन हो जाएगा, मीन हो जाएगा, इसके बाद जलजीवन हो जाएगा और झक हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके पर्यायवाची हैं मछली के। वृक्ष का क्या होता है? तो तरु हो जाएगा, द्रुम हो जाएगा, आप नोट डाउन कर लीजिएगा, तरु, द्रुम, पादप, विटप, अगम, पेड़, गाछ, ये सभी इंपॉर्टेंट आपके वृक्ष के पर्यायवाची हैं। चंद्र का पर्यायवाची क्या होगा? तो चंद्र का हो जाएगा चांद हो जाएगा, चंद्रमा हो जाएगा, चांद हो जाएगा और चंद्र का चंद्रमा हो जाएगा, हिमांशु हो जाएगा, सुधांशु हो जाएगा, सुधाकर हो जाएगा, सुधाधर हो जाएगा, सुधाकर के बाद सुधाधर भी होता है, इसे आप याद कर लीजिएगा सुधाधर। इसके बाद राकेश हो गया, शशि हो गया, सारंग हो गया, निशाकर हो गया, इसके बाद आपका निशापति हो गया और इसके बाद आपका रजनीपति हो गया, फिर कलानिधि हो गया और मृगांक हो गया। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके चंद्र के पर्यायवाची हैं, इंपॉर्टेंट है, इनको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। अगला क्या आपके सामने है? चोर। चोर का पर्यायवाची क्या होता है? तो चोर का आपका पर्यायवाची होता है तस्कर हो जाएगा, दस्यु हो जाएगा, रजनीचर हो जाएगा। <coughs> तस्कर, दस्यु, रजनीचर, मोसक हो जाएगा, कुंभिल हो जाएगा, खनक हो जाएगा, साहसिक हो जाएगा। ऐसे भी इंपॉर्टेंट आपके चोर के पर्यायवाची हैं। जल का क्या हो जाएगा? तो जल का हो जाएगा आपका नीर हो जाएगा, सलील हो जाएगा, इसके बाद उदक हो जाएगा, पानी हो जाएगा, अंबु हो जाएगा, तोय हो जाएगा। इसके बाद जीवन, वारी, पय, पय के बाद आपका अमृत हो जाएगा, अमृत के बाद आपका हो जाएगा मेघ पुष्प। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके <clears throat> जल के पर्यायवाची हैं, तो इनको भी आप याद कर लीजिएगा, ये सभी आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा रिलेवेंट हैं। इसके बाद अगला पर्यायवाची आपके स्क्रीन पर देख रहे हैं आप, यमुना का। यमुना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यमुना का क्या होता है? तो सूर्य सूता हो जाएगा, सूर्य तनया हो जाएगा, कालिंदी हो जाएगा, कालिंदी के बाद अर्कजा हो जाएगा और कृष्णा हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके यमुना के पर्यायवाची हैं। सूर्य सुता, सूर्य तनया, कालिंदी, अर्कजा, कृष्णा इंपॉर्टेंट है। तालाब का क्या हो जाएगा? तालाब का पर्यायवाची आपका होता है सर हो जाएगा, सरोवर हो जाएगा। आप याद कर लीजिएगा, तालाब की यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, सर, सरोवर, तड़ाग हो जाएगा, इसके बाद हृद हो जाएगा, इसके बाद आपका पुष्कर हो जाएगा और इसके बाद आपका जलाशय हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके और तालाब के पर्यायवाची हैं, सर, सरोवर, तड़ाग, हृद, पुष्कर और जलाशय। दास का क्या हो जाएगा? तो दास का होता है अनुचर हो जाएगा, चाकर हो जाएगा, सेवक हो जाएगा, नौकर, भृत्य, भृत्य के बाद किंकर हो जाएगा, किंकर के बाद आपका परिचारक हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट आपका दास का पर्यायवाची है। दुख का क्या होता है? पीड़ा, व्यथा, कष्ट, संकट। आप याद कर लीजिएगा, पीड़ा, व्यथा, कष्ट, संकट, शोक, क्लेश, वेदना। इसके बाद यातना, यातना के बाद यंत्रणा हो जाएगा और खेद हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके किसके पर्यायवाची हैं? तो पीड़ा के हैं। देवता का क्या हो जाएगा? देवता का होता है आपका सुर हो जाएगा, अमर हो जाएगा, देव हो जाएगा, निर्जर हो जाएगा, विबुध हो जाएगा और त्रिदश हो जाएगा, आदित्य हो जाएगा और गीवार्ण हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके देवता के पर्यायवाची हैं। द्रव्य क्या क्या हो जाएगा? तो द्रव्य का पर्यायवाची होता है धन हो जाएगा, वित्त हो जाएगा, संपदा हो जाएगा, विभूति हो जाएगा, दौलत हो जाएगा, संपत्ति हो जाएगा। क्या क्या हो जाता है द्रव्य का? तो द्रव्य का धन हो जाएगा, वित्त हो जाएगा, संपदा हो जाएगा, विभूति हो जाएगा, दौलत हो जाएगा और संपत्ति हो जाएगा। ये सभी आपके द्रव्य के पर्यायवाची हैं। इसके बाद आपका नदी का यहाँ पे बात की जा रही है, नदी का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पर्यायवाची है। और सरिता हो जाएगा, टटनी हो जाएगा, आपगा हो जाएगा, निम्नगा हो जाएगा, निर्झरणी हो जाएगा, और इसके बाद तरंगिणी हो जाएगा। तो इनके बारे में आपको याद रखना है। एक आपका होता है कुलंकंसा, इस प्रकार से लिखा जाएगा कुलंकंसा, कुलंकंसा, कसा बिंदी रहता है यहाँ पे ल पे, तो कुलंकसा ये आपका भी पर्यायवाची होता है किसका? तो यह आपका किसका पर्यायवाची मैंने आपको बताया, तो यह आपका नदी का ही होता है, तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। सरिता, टटनी हो गया, अपगा हो गया, निम्नगा, निर्झरणी, कुलनकसा जो मैंने बताया ना, ये आपका पर्यायवाची होता है नदी का। इसके अलावा आपका होता है तरंगिणी। नौका का क्या होता है? तो नौका का आपका होता है नाव हो जाएगा, तरणी हो जाएगा, नाव तरणी हो जाएगा, जलयान हो जाएगा, जलपात्र हो जाएगा, तरी हो जाएगा, बेड़ा हो जाएगा, डोंगी हो जाएगा और पतंग हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके नौका के पर्यायवाची हैं। इसके बाद पत्नी का क्या हो जाएगा? तो पत्नी का आपका पर्यायवाची होता है भार्या, दारा हो जाएगा, दारा के बाद गृहिणी हो जाएगा, गृहिणी के बाद आपका क्या हो जाएगा? बहू हो जाएगा, वधू हो जाएगा। इसके बाद आपका कलत्र हो जाएगा और प्राण प्रिया हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके पर्यायवाची हैं किसके? तो पत्नी के। इसके अलावा अर्धांगिनी भी होता है, अर्धांगिनी भी आपका पर्यायवाची होता है पत्नी का। पति का क्या होता है? भर्ता हो जाएगा, पति का भर्ता हो जाएगा, वल्लभ हो जाएगा, स्वामी हो जाएगा, आर्यपुत्र हो जाएगा, <coughs> आर्यपुत्र, यह भी पर्यायवाची आपका है पति का है। हवा का क्या होता है? वायु समूर, वायु समीर हो जाएगा, हवा का वायु समीर, मरुत, वात हो जाएगा, बयार हो जाएगा, इसके बाद प्रकंपन हो जाएगा, समीरण हो जाएगा, पवन हो जाएगा। ऐसे भी इंपॉर्टेंट आपके हवा के पर्यायवाची हैं। इसके बाद पक्षी का क्या हो जाएगा? विहंग हो जाएगा, पक्षी का पर्यायवाची विहंग होता है, फिर विहग होता है, खग हो जाएगा, पखेरु हो जाएगा, परिंदा हो जाएगा। इसके बाद चिड़िया हो जाएगा, चिड़िया के बाद क्या होता है? तो चिड़िया के बाद आपका संकुत होता है, अंडज होता है, पतंग होता है और द्विज होता है। ऐसे भी इंपॉर्टेंट आपके पर्यायवाची हैं किसके? तो चिड़िया के। इनको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। यहाँ पे सॉरी पक्षी की बात हो रही है, पक्षी का ना, तो ये सभी आपके पक्षी के पर्यायवाची हैं। इसके बाद क्या है आपका अगला?
पर्वत की अगर हम बात करें तो पर्वत का पर्यायवाची क्या होता है? भूधर हो जाएगा, शैल हो जाएगा, अचल हो जाएगा, महिधर हो जाएगा। नोट डाउन कर लीजिएगा आप। भूधर, शैल, अचल, महिधर। गिरी के अलावा आपका नभ हो जाएगा। गिरी इस प्रकार से लिखा जाएगा, दोनों में छोटी ही रहता है गिरी में। गिरी, ये वाला जो गिरी है ना आपका, ये पर्वत का पर्यायवाची है। इसके बाद क्या हो जाएगा? नग हो जाएगा, भूमिधर हो जाएगा, तुंग हो जाएगा। और तुंग के अलावा आपका पहाड़ होता है, ये सभी आपके पर्यायवाची हैं पर्वत के, तो इनको आप याद कर लीजिएगा। इसके अलावा अद्रि, अद्रि भी आप याद कर लीजिएगा, इस प्रकार से लिखा जाएगा। अद्रि भी आपका पर्यायवाची शब्द है पर्वत का, इंपॉर्टेंट है। पंडित का क्या होता है? तो पंडित का होता है सुधी हो जाएगा, पंडित का पर्यायवाची सुधी होता है। विद्वान होता है, कोविद होता है, बुद्ध होता है, धीर होता है, मनीषी होता है। <coughs> मनीषी के अलावा आपका प्राज्ञ और विच विचक्षण, विचक्षण ये आपका पर्यायवाची होता है पंडित का। पुत्र का क्या होता है? तो पुत्र का आपका तनय हो जाएगा, सूत हो जाएगा, बेटा, लड़का, आत्मज, तनुज, ये सभी आपके पर्यायवाची हैं। किसके? तो पुत्र के तनय, सूत, बेटा, बेटा, लड़का, आत्मज, तनुज, ये सभी इंपॉर्टेंट पर्यायवाची आपके हैं पुत्र के। पुत्री का क्या हो जाएगा? तो पुत्री का आपका तनया होता है, सूता होता है, तनया हो गया, सूता हो गया, बेटी हो गया, बेटी के बाद आत्मजा हो गया, दुहिता हो गया, दुहिता के बाद नंदिनी हो गया, नंदिनी के बाद आपका तनुजा हो गया। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके पुत्री के पर्यायवाची हैं। इसके अलावा पृथ्वी का पर्यायवाची क्या है? तो पृथ्वी का हो जाएगा भू हो जाएगा, ईला हो जाएगा, भू हो जाएगा, ईला हो जाएगा, भूमि हो जाएगा, धरा हो जाएगा। इसके बाद उर्वी हो जाएगा, धरती हो जाएगा। इसके बाद आपका धरित्री हो जाएगा, धरणी हो जाएगा, वसुधा, वसुंधरा, ये सभी आपके इंपॉर्टेंट पर्यायवाची हैं पृथ्वी के। पुष्प का क्या होता है? तो पुष्प का आपका हो जाएगा फूल हो जाएगा, सुमन हो जाएगा, कुसुम हो जाएगा और प्रसून हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है। क्या हो जाएगा? फूल हो जाएगा, उसके बाद सुमन हो जाएगा, कुसुम हो जाएगा, प्रसून हो जाएगा। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके पर्यायवाची हैं पुष्प के। और यहाँ पे लास्ट के तीन पर्यायवाची आपके सामने हैं। बाढ़ का क्या होता है? तो बाढ़ का हो जाएगा तीर हो जाएगा, फिर सर हो जाएगा और विशिक हो जाएगा, आँसू आँसू ग हो जाएगा, इसके बाद सिलीमुख हो जाएगा और नाराज हो जाएगा। ये आपके बाढ़ के पर्यायवाची हैं। और इसके बाद बिजली का क्या होता है? तो बिजली का होता है चंचला, चपला, विद्युत, सौदामिनी, चंचला, चपला, विद्युत, सौदामिनी, दामिनी हो जाएगा, तड़ित हो जाएगा। इसके बाद बिजुरी हो जाएगा और क्षण प्रभा हो जाएगा। इसे भी इंपॉर्टेंट आपके बिजली के पर्यायवाची हैं। ब्रह्मा का क्या होता है? ब्रह्मा का आत्मभू होता है। आत्मभू, भू पे आपका बड़ा ऊ रहेगा, भू पे बड़ा ऊ रहेगा, यहाँ पे बड़ा ऊ, आत्मभू। इसके बाद आपका स्वयंभू होता है, स्वयंभू के बाद चतुरानन होता है, पितामह होता है। इसके बाद हिरण्यगर्भ होता है, लोकेश होता है, विधि होता है और विधाता होता है। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके पर्यायवाची हैं किसके? तो ब्रह्मा के। तो इनको आप याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे ये पूछा जा सकता है पर्यायवाची, तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद कुछ पर्यायवाची छूट गए थे मुझसे, जो मैं आपको बता दे रहा हूँ, आप और नोट डाउन कर लीजिएगा। जैसे सोना का मुझसे छूट गया था पर्यायवाची, तो सोना का क्या होता है? सोना का सुवर्ण हो जाएगा, सुवर्ण इस प्रकार से लिखा जाएगा आपका सुवर्ण होता है, यह सोना का पर्यायवाची है। इसके अलावा आपका स्वर्ण हो जाएगा, यह भी आपका सोना का पर्यायवाची है। सुवर्ण हो गया, स्वर्ण हो गया, कंचन हो जाएगा, कंचन के बाद हाटक हो जाएगा, हाटक, कंचन के बाद हाटक हो जाएगा, ये भी आपका सोना का पर्यायवाची है। हाटक के बाद आपका हो जाएगा कनक हो जाएगा, कनक जो है कनक, यह भी आपका पर्यायवाची सोना का। हिरण्य हो जाएगा, हिरण्य इस प्रकार से लिखा जाएगा, हिरण्य, यह भी आपका पर्यायवाची सोना का। इसके अलावा हेम हो जाएगा, हेम, हेम भी पर्यायवाची आपका सोना का। इसके अलावा जात रूप, जात रूप, यह भी आपका सोना का पर्यायवाची। तो एक बार मैं आपको रिपीट कर दे रहा हूँ, सुवर्ण, स्वर्ण, कंचन, हाटक, कनक, हिरण्य, हेम, जात रूप, ये सभी आपके किसके पर्यायवाची हैं? तो सोना के हैं। और इसके अलावा आपका सर्प का पर्यायवाची क्या होता है? तो सर्प का भी मुझसे छूट गया था, तो सर्प का आपका पर्यायवाची क्या हो जाएगा? सर्प का हो जाएगा अही हो जाएगा। अही जो होता है आपका सर्प का पर्यायवाची होता है। अही के अलावा आपका भुजंग हो जाएगा, विषधर हो जाएगा, ब्याल हो जाएगा, उरग हो जाएगा, नाग हो जाएगा, सांप हो जाएगा और फड़ी, फड़ी भी आपका होता है किसका? तो सर्प का पर्यायवाची होता है, तो इसको भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा। इसके बाद सरस्वती का पर्यायवाची छूट गया था, तो सरस्वती का क्या होता है? ब्राह्मी होता है, भारती होता है, भाषा होता है, वाक होता है, गिरा होता है, शारदा होता है, वीणा पाणी, वीणा पाणी होता है, इसके अलावा वागीसा होता है। ये सभी इंपॉर्टेंट आपके सरस्वती के पर्यायवाची हैं। तो दोस्तों इस तरह से जो भी इंपॉर्टेंट आपके पर्यायवाची बन सकते थे उनको हमने यहाँ पे कवर कर लिया है। I hope यह वीडियो आपको पसंद आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.